हेलो स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे मेंटेनेंस ऑफ Machine Tool। ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग फिफ्थ सेम के स्टूडेंट को पढ़ना है, यूनिट फाइव। तो देखो, मेंटेनेंस ऑफ Machine Tool होता क्या है। मेंटेनेंस ऑफ मशीन में पहला पॉइंट है, the word maintenance signify as an art of science of maintaining any object, component और डिवाइसेस। देखो, कहता है कि मेंटेनेंस जो है आर्ट ऑफ साइंस को सिग्निफाई करता है। वो क्या करता है कि किसी भी ऑब्जेक्ट हो, डिवाइसेस हो या फिर कोई भी कंपोनेंट हो, उसको क्या करता है कि मेंटेनेंस किस तरह से किया जाए, किस तरह से प्रॉपर कंडीशन में रखा जाए, वो हमारा मेंटेनेंस ही बताता है। आ रही है बात समझ में? दूसरा पॉइंट है, maintenance means a set of work of keeping something in proper condition. This means that it is an action taken to prevent any device और कंपोनेंट फ्रॉम फेलिंग। कहता है कि मेंटेनेंस एक ऐसा वर्क है जो किसी भी डिवाइसेस, कंपोनेंट, ऑब्जेक्ट को किस तरह से प्रॉपर कंडीशन में हम रखें ताकि वो उसका जो लाइफ टाइम है वो आगे बढ़ जाए। This means that it is an action taken to prevent any devices और कंपोनेंट फ्रॉम फेलिंग। हम ऐसा इसलिए करते हैं ताकि हमारा मेंटेनेंस अच्छे खासे हो किसी भी ऑब्जेक्ट या फिर डिवाइसेस को ब्रेकडाउन होने से पहले। आ रही है बात समझ में? चलिए तीसरा पॉइंट देखिए, maintenance can also be defined as a set of activities that are carried out to keep anything is best operational condition to obtain maximum desired output. इसका मतलब होता है कि यदि देखिए मेंटेनेंस को हम दूसरे भाषा में डिफाइन करें तो होता है एक्चुअली ये है कि यदि हमारा कोई स्मार्टफोन है, स्मार्टफोन तो सब यूज करते हैं, स्मार्टफोन है, स्मार्टफोन बाय the way कभी-कभी ब्लिंक करना स्टार्ट कर दे तो इससे क्या होता है कि एक एक्टिविटी मेरे दिमाग में सेट कर देता है कि मेरा फ़ोन या फिर कोई भी डिवाइसेस या फिर कोई भी कंपोनेंट ये हमारा ब्लिंक कर रहा है। तो हम किसी स्टोर के पास जाते हैं, उसको अपना प्रॉब्लम बताते हैं, तो वो इस कंडीशन को प्रॉपर कंडीशन में करके हमें देता है। आ रहा बात समझ में? तो हम जब चाहते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट, किसी भी डिवाइसेस को बहुत कम से कम मैक्सिमम डिजायर्ड आउटपुट हो। आ रही है बात समझ में? चलिए चौथा पॉइंट देखिए, the older concept of maintenance was to repair machine और component only when the breakdown occurs, but this lead to loss in production because if the breakdown occur production will stop. देखिए पहले के ज़माने में एक्चुअली होता क्या था कि पहले उतना कोई पढ़ा लिखा होता नहीं था, तो मेंटेनेंस उस समय समझिए तो पूरा जीरो पॉइंट था। देखिए एक्चुअली होता क्या है कि पहले के ज़माने में कोई भी व्हीकल है या फिर कोई भी डिवाइसेस, कोई भी कंपोनेंट हो, एनीथिंग एल्स जो भी हो, तो जब तक ख़राब अच्छे तरह से नहीं हो जाता था, जब तक अच्छे मतलब ख़राब ढंग से काम नहीं करना बंद कर देता था, तब तक लोग सुनता ही नहीं था। तो अब क्या किया कि जब तक ख़राब नहीं हो जाता तब तक वो स्टोर के पास जाता नहीं था, या फिर अपने गाड़ी को मेंटेनेंस या फिर व्हीकल को मेंटेनेंस नहीं कराया करता था। आ रहा बात तो ओल्ड कंसेप्ट पहले यही था। तो इससे क्या होता था कि हमारा जो रेट ऑफ प्रोडक्शन है वो काफ़ी वीक हो जाता था। सपोज कीजिए एक एग्जांपल दे रहे हैं, मान लीजिए कि एक आपके पास व्हीकल है, व्हीकल से ही सारा प्रोडक्शन का आवागमन हो रहा है, इधर उधर प्रोडक्शन आपका जा रहा है, बढ़ रहा है, ठीक है। तो पहले के ज़माने के अकॉर्डिंग यदि हम बात करें तो पहले क्या होता था कि अगर यदि किसी भी व्यक्ति के पास अपना प्रोडक्शन रेट व्हीकल के द्वारा किया जा रहा है, उसका व्हीकल ख़राब हो जा रहा है पूरी तरह से, तो उसको मेंटेनेंस करवाने में ही दो चार दिन लग जाएगा। तो दो चार दिन का जो गैप है तो उसमें तो प्रोडक्शन रेट काफ़ी गया, गया कि नहीं गया, तो डिक्रीज़ करता जाता है प्रोडक्शन रेट, इसका बहुत ज़्यादा लॉस हो जाता है। इस कारण से जब जब हमारा गाड़ी या फिर व्हीकल मेंटेनेंस कराने के लायक हो, जब वो इंडिकेट करा रहा हो, तो उसी समय हमें मेंटेनेंस करा लेनी चाहिए। इससे क्या होता है कि ब्रेकडाउन होने से बचता है और हमारा जो प्रोडक्शन रेट है उससे भी हम बच जाते हैं। आ रही बात समझ? ये तो कुछ चार पॉइंट्स थे, एक और पॉइंट देख लीजिए।
Therefore nowadays maintenance should be planned at regular interval to prevent breakdown. आजकल के इतने लोग महान आदमी हैं कि थोड़ा सा प्रॉब्लम नहीं आता है। सपोज कीजिए ना, फ़ोन को ही देख लीजिए ना, फ़ोन में थोड़ा सा फॉल्ट नहीं आता है कि स्टोर के पास पहुँच जाते हैं झट से। तो एक्चुअली अब ऐसा ही होता है कि थोड़ा सा भी प्रॉब्लम हो डिवाइसेस में, कंपोनेंट में या फिर किसी भी ऑब्जेक्ट में, तो उसको रेगुलर इंटरवल मेंटेनेंस किया जाता है। आ रही बात समझ में? तो कुछ पाँच पॉइंट्स थे। मेंटेनेंस ऑफ Machine Tool, किसी भी Machine Tool का मेंटेनेंस हम किस तरह से करेंगे, इन पाँचों पॉइंट्स में आपको काफ़ी अच्छे तरह से समझ में आ गया होगा। चलिए तो thank you.